दोस्तों, बहुत बार हमें ज़रूरत पड़ती है एक पीसी से दूसरे पीसी पर डेटा को ट्रांसफ़र करना, या फिर हो सकता है कि आपको कभी अपने एक लैपटॉप से अपने पीसी पर जो है डेटा को ट्रांसफ़र करना हो तो यार हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे आप बिना किसी वायर के वायरलेस तरीके से आप जो है एक पीसी से दूसरे पीसी में या एक लैपटॉप से दूसरे कंप्यूटर में आप आसानी से डेटा को ट्रांसफ़र कर पाएंगे, शेयर कर पाएंगे। वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech। तो चलिए सीखते हैं।
दोस्तों अभी हमारे पास दो अलग अलग सिस्टम हैं, एक हमारे पास डेस्कटॉप यानी कि कंप्यूटर और दूसरा हमारे पास है लैपटॉप। तो अभी हमें दोनों के बीच में डेटा को ट्रांसफर करना है, किसी भी फाइल को शेयर करना है, वो भी विदाउट किसी internet के या फिर विदाउट किसी वायर के। तो आपको वायरलेस तरीके से कैसे करना है, तो सबसे पहला स्टेप आपको एक काम करना दोस्तों कि जिन पीसी से भी आप डेटा को एक दूसरे में ट्रांसफर कर रहे हैं ना, तो सबसे पहले दोनों को आपको, दोनों डेस्कटॉप को आपको सेम network से कनेक्ट करना होगा, यानी कि आपको सेम वाईफाई से यहाँ पर कनेक्ट करना होगा। दोस्तों अगर आपके घर पर ब्रॉडबैंड नहीं है या फिर आपके घर पर internet कनेक्शन नहीं है तो आप अपने मोबाइल फ़ोन का हॉटस्पॉट को ऑन करिएगा और आप जो है दोनों पीसी को जो है अपने फ़ोन के network से कनेक्ट कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं दोनों सिस्टम मेरे यहाँ पर humsafar tech वाईफाई से कनेक्ट हैं। और याद रखिएगा यहाँ पर आपको internet की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, बस आपको ये कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने का फ़ायदा यह है कि आप इजीली फाइल को शेयर कर पाएंगे, एक्सेस कर पाएंगे। अब दोस्तों आपको दूसरा जो आपका स्टेप है आपको ये करना है कि आपको जो है पीसी वन में, अभी हमारा ये पीसी वन है तो यहाँ पर आपको जाना है कंट्रोल पैनल में। आप सर्च करेंगे कंट्रोल पैनल, तो आप सर्च करेंगे तो आपके सामने कंट्रोल पैनल कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अगर इस तरीके से आपको नहीं दिखाई देता है तो हो सकता है यहाँ पर कैटेगरी आपकी यहाँ पर सेलेक्ट हो, तो आप इसको चेंज करके यहाँ पर जो है लार्ज आइकन पर इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब यहाँ पर आपको जाना है network and sharing center पर, और आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर साइड पर बहुत सारे सेटिंग्स आएंगी, तो आपको चेंज एडवांस शेयरिंग सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर जो है अलग-अलग कॉलम आएंगे, जैसे प्राइवेट, गेस्ट, और यहाँ पर भी आपको बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शंस नजर आएंगे। तो आपको यहाँ पर प्राइवेट के ऊपर क्लिक करना है साइड पर, और आपको इसको यहाँ पर अगर टर्न ऑफ है तो इसको आप टर्न ऑन कर देंगे। यहाँ पर भी आप इसको टिक कर लेंगे। इसके अलावा यहाँ पर भी आप इसको टर्न ऑन करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देखिएगा नीचे, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे गेस्ट और पब्लिक में, तो इसको भी आप ऑन कर लेंगे, टर्न ऑन, और इसको भी दूसरे ऑप्शंस को भी टर्न ऑन कर लेंगे। कुल मिला के आपको सारी सेटिंग्स को यहाँ पर ऑन करना है। इसके अलावा ऑल नेटवर्क्स में आप जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको इसको सेलेक्ट करना है, यूज़ 128 बिट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको जो है आप चाहे तो पासवर्ड भी लगा सकते हैं फाइल में। हम फिलहाल इसको टर्न ऑफ करके रखे हुए हैं, आप चाहे तो इसको टर्न ऑन भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों टर्न ऑन करेंगे तो अगर आप दूसरे पीसी में फाइल को एक्सेस करोगे तो वहां पर पासवर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। तो फिलहाल मैंने इसको टर्न ऑफ करके रखा हुआ है, आप चाहे तो इसको ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर ये हमारी सेटिंग्स हो चुकी है। उसके बाद आप यहाँ पर जो इसको नीचे से सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे। फिलहाल मैंने इसको सेव करके रखा हुआ है, तो चलिए हम इसको करते हैं अब क्लोज। अब दोस्तों आपको जो है इसी सेटिंग को अपने दूसरे पीसी पर भी करना है। जिस तरीके से मैंने आपको पीसी वन में बताया है, पीसी टू में भी आप जो है सेटिंग को इस तरीके से कर लेंगे। अब हमें करना है फाइल को ट्रांसफर एक पीसी से दूसरे पीसी में। तो यहाँ पर हम सबसे पहले काम करेंगे कि राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक न्यू में जाना है और न्यू फोल्डर आपको क्रिएट करना है, ठीक है। यहाँ पर आप फोल्डर का नाम कुछ भी दे सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ फाइल शेयरिंग, तो यहाँ पर मैंने जो है लिख दिया है फाइल शेयरिंग करके। यहाँ पर मैंने एक फोल्डर जनरेट कर लिया है, क्रिएट कर लिया है। अभी ये एम्प्टी है, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। तो अभी मैं करता हूँ कि यहाँ पर जितने भी मेरे पास यहाँ पर डेटा है, जैसे कि फोटोज़ है, कुछ वीडियोज़ है, तो इसको मैं उठा के इसके अंदर एंटर कर लेता हूँ। और यहाँ पर देखिएगा सारा का सारा डेटा मेरा यहाँ पर आ चुका है इस फोल्डर के अंदर में। तो अभी हमें इस फोल्डर को एक शेयरिंग फोल्डर बनाना है ताकि हम इस फोल्डर का जितना भी फाइल है दूसरे पीसी में आसानी से एक्सेस कर पाएं या फिर उसको ले पाएं। तो उसके लिए हमें करना यह है कि जो भी आपने फोल्डर बनाया है उसके ऊपर आप राइट क्लिक करेंगे माउस से। राइट क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप शो मोर ऑप्शंस पे जाएंगे तो यहाँ पर देखिएगा गिव एक्सेस टू का एक ऑप्शन है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे आप देखेंगे स्पेसिफिक पीपल के ऊपर आपको यहाँ पर जो है क्लिक करना है। क्लिक आप जैसे ही करेंगे यहाँ पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है इस तरीके से और यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे एवरीवन। एवरीवन करते ही आप यहाँ पर जो है ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा ऑप्शंस। अब यहाँ पर परमिशन लेवल है तो यहाँ पर आप इसको चेंज कर लेंगे यहाँ से रीड एंड राइट। तो आप यहाँ पर जैसे इसको सेलेक्ट करेंगे अब आपको यहाँ पर शेयर पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर शेयर पर क्लिक करेंगे अब आप देखिएगा यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक जो है लिंक जनरेट हो जाएगी। इस लिंक को आप चाहे तो यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं और चाहे तो आप यहाँ पर जो है दूसरे पीसी में इसको एक्सेस कर पाएंगे। अब यहाँ पर जो ये लिंक है दोस्तों इसको आप दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं। इसको हम क्लोज करेंगे। अभी हम जो है फोल्डर के ऊपर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप जाएंगे शो मोर ऑप्शंस के ऊपर और यहाँ पर आपको जाना है प्रॉपर्टीज के ऊपर। प्रॉपर्टीज में आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक शेयरिंग का ऑप्शन नजर आएगा। तो यहाँ पर भी आपको जो है network पाथ नज़र आएगा। आप चाहे तो यहाँ से भी आप लिंक को कॉपी कर सकते हैं या फिर आप मैनुअल तरीके से दूसरे पीसी में आप जो है एंटर कर पाएंगे। तो चलिए अभी हम करेंगे ये कि हम एक बहुत इजी तरीका ढूंढते हैं। हम जीमेल को ओपन करेंगे और हम क्या है कि जिस भी पीसी में हम फाइल को एक्सेस करना चाहते हैं उस पीसी में हम जो है यहाँ पर लिंक को सेंड कर देंगे। तो यहाँ पर हमने सेंड कर दिया है। तो चलिए अब हम इसको कर लेते हैं यहाँ से क्लोज। अब हम जाते हैं अपने सेकंड पीसी में। तो अभी हम आ चुके हैं अपने सेकंड पीसी में। तो यहाँ पर दोस्तों हम सबसे पहले जो है जीमेल को ओपन कर लेते हैं, क्योंकि अभी हमने लिंक को शेयर किया था। तो यहाँ पर हमारा जो है लिंक आ चुका है। चाहे तो आप इसको मैनुअली तरीके से टाइप करके भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम ज़्यादा लग जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर शेयर किया। तो मैं यहाँ पर इसको राइट क्लिक करके कॉपी कर लेता हूँ, इसको क्लोज कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ पर जो है विंडो प्लस आर को टाइप करना है, तो यहाँ पर रन कमांड खुलकर आ जाएगी। दूसरा तरीका भी है, तो आप यहाँ पर सर्च करेंगे आर यू एन करेंगे तो रन कमांड आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको उस लिंक को जो आपने कॉपी किया था उसको आप कंट्रोल भी करके पेस्ट कर लेंगे और यहाँ पर हमारा लिंक पेस्ट हो चुका है। अब हम सिंपल यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों हो सकता है कि आपको भी यहाँ पर जो है विंडोज सिक्योरिटी का एक यहाँ पर इस तरीके से एरर आ जाए। यहाँ पर पूछेगा यूजर नेम क्या है, पासवर्ड क्या है, तो इसको आपको कैसे पता करना है, चलिए अब मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको करना है, जाना है आपको सबसे पहले कंट्रोल पैनल में, ठीक है। तो आप जाएंगे सबसे पहले कंट्रोल पैनल में और हमने यहाँ पर टाइप किया, ये हमारा पी सी टू है और हम कंट्रोल पैनल में आ चुके हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेडेंशियल मैनेजर, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, विंडोज क्रेडेंशियल आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देखिएगा जेनरिक क्रेडेंशियल यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा। इसके साइड में आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपके सारे ऑप्शंस खुलकर आ जाएंगे। जैसे हमारा यूजर नेम ये है और पासवर्ड हमारा ये है। अगर आपको अपना पासवर्ड नहीं पता तो आप इसको यहाँ पर एडिट पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपना यूजर नेम और अपना पासवर्ड भी इजीली आप चेंज कर पाएंगे। तो अभी हमें अपना एक नया पासवर्ड बनाना है क्योंकि हमें याद नहीं है, तो हमने यहाँ पर जो है अपना एक नया पासवर्ड को एंटर कर लिया है और अब हम यहाँ पर सेव पर क्लिक करेंगे और उसके बाद हम इस पेज को यहाँ से क्लोज करेंगे। अब दोस्तों जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि आपको यहाँ पर जो सेटिंग हमने पहले वाले पीसी पे किया था, आप कंट्रोल पैनल में जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको जो है जाना है सबसे पहले network and sharing center पर, और आप यहाँ पर जो है जितने भी एडवांस सेटिंग शेयरिंग सेटिंग में जाना है आपको, तो सारे ऑप्शंस को यहाँ पर भी आपको ऑन करना है जिस तरीके से आपने अपने पीसी वन में ऑन किया था। तो फिलहाल हमारे सारे ऑप्शंस यहाँ पर ऑन हैं और इसको भी हमने टर्न ऑफ करके रखा हुआ है। तो चलिए हम इसको यहाँ से क्लोज कर लेते हैं। अब हम दोबारा से जाएंगे विंडो प्लस आर, ठीक है। तो रन कमांड हमने ओपन कर लिया है। अब जो लिंक हमने यहाँ पर कॉपी किया था ना, इसको हम यहाँ पर पेस्ट कर लेते हैं। तो ऑलरेडी हमने इसको पेस्ट करके रखा हुआ है और हम यहाँ पर करेंगे ओके। तो यहाँ पर हमसे हमारा यूज़र नेम और पासवर्ड पूछा जाएगा। तो अभी हमने जो अपना यूज़र नेम और पासवर्ड देखा था उसको हम यहाँ पर जो है एंटर कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर अपना यूज़र नेम और पासवर्ड हमने एंटर कर लिया है। उसके बाद हम इसको रिमाइंडर पे क्लिक करेंगे और ओके पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों ये ऑप्शंस आपको कुछ कुछ में दिखेगा, आपको हर पीसी में ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और चलिए इसको थोड़ा प्रॉब्लम को डिटेक्ट करने देते हैं और इसको हम नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करने के बाद क्लोज करेंगे। दोबारा से हम इसको ओके करेंगे और ओके करने के बाद आप देखिएगा यहाँ पर, यहाँ पर हमारी फाइल जो है हम एक्सेस कर पा रहे हैं। चलिए मैं आपको कॉपी करके यहाँ पर दिखाता हूँ। कॉपी मैंने किया, कंट्रोल सी करके, कंट्रोल ओ करके और यहाँ पर एल ए करके और यहाँ पर हमने पेस्ट कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा जो मेरा पीसी वन में डेटा था वो सारा का सारा मैं कॉपी कर पा रहा हूँ और पेस्ट कर पा रहा हूँ अपने सेकंड पीसी में। तो अभी देखिएगा यहाँ पर हमारा कंप्लीट तरीके से जो हमारा पीसी फर्स्ट में फाइल थी वो सारे के सारे हमने शेयर कर लिया है अपने सेकंड पीसी में। तो इस तरीके से दोस्तों आप बहुत ही आसानी से एक पीसी से दूसरे पीसी में वायरलेस तरीके से डेटा को ट्रांसफर कर पाएंगे।